हेलो नमस्कार। यदि आप लोग Bihar ITI एंट्रेंस एग्जाम में शामिल हुए थे और अपने काउंसलिंग का इंतजार कर रहे थे तो फाइनली आप सभी का काउंसलिंग का जो भी लिंक है वो एक्टिवेट कर दिया गया है। Registration एज Choice Filling करने का जो भी लिंक है वो एक्टिवेट हो चुका है। अब आप सभी लोग अपना जो भी Registration एज Choice Filling है वो कर सकते हैं। तो आइए इस वीडियो में हम आप सबको बताते हैं कि किस प्रकार से अपना आप Registration एज Choice Filling करेंगे और किस प्रकार से अपना काउंसलिंग करेंगे, जिससे कि आप सभी का फर्स्ट राउंड में ही जो भी आप सभी का एडमिशन है वो हो सके और किस प्रकार से अपना जो भी ट्रेड वाइज इनकी कॉलेज वाइज अपने ट्रेड को चुनेंगे और कौन से आप सभी को ट्रेड लेना चाहिए, जिससे कि आप सबका एडमिशन का चांस हंड्रेड परसेंट बना रहेगा। तो वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव, इसलिए वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे भी जैसे ही काउंसलिंग का जो भी फर्स्ट अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाए तो उसका जो भी अपडेट है वो सबसे पहले आप सभी को मिल पाए। चलिए मैं आप सबको दिखाता हूँ किस प्रकार से आप सभी लोग काउंसलिंग करेंगे। तो काउंसलिंग करने के लिए सबसे पहले आप सभी को गूगल ब्राउजर को ओपन कर लेना है और यहाँ पे गूगल में सर्च कीजिएगा Gulshan Study dot com. जैसे ही सर्च कीजिएगा पहले लिंक पे ओपन कीजिएगा और यहाँ पे आइएगा। यहाँ पे देख सकते हैं एक न्यू अपडेट का सेक्शन बनाया गया है जिसमें कि देख सकते हैं Bihar ITI cat counselling 2023, इस वाले पे क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने कुछ एक इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आप सभी को नीचे आ जाना है और यहाँ पे आने के बाद एक इंपॉर्टेंट लिंक मिलेगा जिसमें कि यहाँ पे देख सकते हैं online registration as choice filling click here, इसका लिंक है वो एक्टिवेट हो चुका है। लेकिन आप सबको बता दें कि यदि आप लोग फर्स्ट राउंड में ही एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले तो यहाँ पे ऑफिशियली वेबसाइट पे विजिट करना होगा, जो भी Bihar ITI का ऑफिशियली साइट है। यहाँ पर आने के बाद कुछ इस प्रकार से आप सबको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप सब लोग एक देख सकते हैं डाउनलोड का सेक्शन दिया गया है जिसमें कि आप सबको थर्ड नंबर पे यहाँ पे देख सकते हैं seat matrix of ITI CAT 2023, इस वाले लिंक पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप सब का जो भी एक पीडीएफ है वो यहाँ पे डाउनलोड होकर के आ जाएगा। डाउनलोड करने के बाद आप सभी को यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ऑप्शन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये क्या है मैं आप सबको बता दूँ, इसमें जितना भी जो भी आप सभी का कॉलेज है, इनकी जितने भी ट्रेड हैं सभी ट्रेड वाइज जो भी कैटेगरी वाइज जितना भी ट्रेड का सीट है उसी पे यहाँ पे पूरी डिटेल दी गई है। तो इसमें आप सबको काउंसलिंग करने से पहले इसे जरूर से जरूर देखना चाहिए। सबसे पहले तो आप सभी लोग अपना जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो देखेंगे कि आप सभी का जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ये भागलपुर आईटीआई भागलपुर भागलपुर का है और यहाँ पे देख सकते हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में एनसीवीटी टू ईयर्स के लिए। वहीं कैटेगरी वाइज यहाँ पे आइएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह सीटों पर यहाँ पे है ईबीसी के लिए। तो यहाँ पे इसी प्रकार से आप सभी लोग अपने जो भी कैटेगरी है कैटेगरी वाइज अपना जो भी ट्रेड यानी कि कौन सा ट्रेड आप लेना चाहते हैं उस ट्रेड को देखेंगे कितना सीट है। जिस भी ट्रेड में ज़्यादा अधिक सीट है तो वो पहले यहाँ पे उसका जो भी चयन है वो करेंगे। जैसे आप सभी लोग वो देख लेते हैं तो अब यहाँ पे Registration एज Choice वाले लिंक पे क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप सभी को काउंसलिंग का यहाँ पे जो भी आईटीआई कैट देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप सबको यूजर आईडी पासवर्ड मांगा जाएगा। तो यहाँ पे आप सबको अभी तो यूजर आईडी पासवर्ड मिला नहीं होगा। यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन का जो भी ऑप्शन है वो दिया जा रहा है, इस पर क्लिक कर देना। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने जो भी काउंसलिंग की पूरी प्रक्रिया है रजिस्ट्रेशन करने की वो यहाँ पे खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन में I agree है, जिस पे आप सबको क्लिक करना है। उसके बाद आगे प्रोसेस हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं अब यहाँ पे आप सबको पर्सनल डिटेल यहाँ पे डालनी होगी। तो पर्सनल डिटेल में सबसे पहले तो जो भी आपसे का एंट्रेंस एग्जाम का रोल नंबर होगा वो डालेंगे, उसके बाद कैंडिडेट का नाम डालेंगे, उसके बाद जो भी आपसे को एडमिट कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ डाले होंगे वो यहाँ पे आप सभी लोग अपने अनुसार जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो भी कैप्चा दिखाई दे रहा होगा वो यहाँ पे कैप्चा डाल करके सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। चलिए मैं आपसे वो सबमिट बटन पे क्लिक करके आगे प्रोसेस दिखाता हूँ। जैसे ही आप अपना जो भी डिटेल है वो यहाँ पे डालेंगे तो आप सबको जो भी पर्सनल डिटेल है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जो भी आप सबका डेट ऑफ बर्थ होगा, नाम, कैटेगरी, सारे यहाँ पे जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे mobile number, email ID show करने लगेगा। उसके बाद यहाँ पे आप सबको एक पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर लेनी होगी। पासवर्ड जो भी क्रिएट करेंगे पहला अक्षर आप सबका कैपिटल लेटर में होना चाहिए, उसके बाद स्मॉल लेटर, उसके बाद जो भी एट द रेट वो दे देना है। उसके बाद आप सबको कुछ यहाँ पे अंक दे देना है, जो भी आप सभी के मन में आता है वो यहाँ पे देंगे। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड दोबारा डाल करके जो भी कैप्चा है वो यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद सबमिट एस नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप सभी को दो विकल्प आएगा, जिसमें कि आप सभी को यस वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। आप सभी के सामने अगला इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। जो भी आप सभी का रजिस्ट्रेशन नंबर, मोबाइल नंबर होगा, रजिस्टर मोबाइल नंबर, उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा और जो भी आप सभी का ईमेल आईडी रजिस्टर होगा उस पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। दोनों का जो भी ओटीपी है वो यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद जो भी आप सबको कैप्चा दिखाई दे रहा होगा वो यहाँ पे सेम कैप्चा डाल करके आप सबको verify as final submit button पर क्लिक कर लें। उसके बाद आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से आप सभी को होम पेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप सभी लोग को जो भी ऑप्शन दिया जाएगा वो यहाँ पे देख सकते हैं कि available choice, choice filling, choice lock, seat allotment, result, यहाँ पे इस प्रकार से आएगा। तो सबसे पहले तो आप सभी को अवेलेबल चॉइस में आना है। अवेलेबल चॉइस में आने के बाद आप सभी को दिखाएगा कि आप सभी के लिए कितने चॉइस अवेलेबल है, कितने चॉइस जो आप सभी लोग अवेलेबल है जो कि आप सभी लोग चुनेंगे वो यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं कि आप सभी लोगों के लिए कितने जो भी ट्रेड है वो दिए गए हैं, वो सारे आप सभी लोग यहाँ पे इनका जो भी चयन है वो कर सकते हैं। अब आप सभी को होम पेज पर बैक आ जाना है और यहाँ पे देख सकते हैं एक Choice Filling का ऑप्शन देखने को मिलेगा। Choice Filling का ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसमें कि आप सभी को आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी आप सभी का जो भी ट्रेड है वो यहाँ पे जो अवेलेबल रहेगा वो सारे यहाँ पे आप सभी को देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं एक आप सभी को ऐड बटन देखने को मिलेगा। इस ऐड बटन पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आप सभी का जो भी ट्रेड है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे जैसे आप सभी लोग अपना जो भी ट्रेड है वो यहाँ पे लेते जाएंगे, वो यहाँ पे ऐड करते जाएंगे तो वो यहाँ पे आप सभी को ट्रेड यहाँ पे ऐड होता जाएगा। यदि आप लोग जो भी ट्रेड चुने हुए हैं रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं। तो जिस प्रकार से आप सभी लोग यहाँ पे ट्रेड का चयन करेंगे उसी प्रकार से आप सभी को जो भी अलॉटमेंट लेटर में फर्स्ट अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाएगा उसी के आधार पर एडमिशन लिया जाएगा।
तो अधिक से अधिक अपने जो भी ट्रेड है उसका यहाँ पे चयन करेंगे, कोई भी ट्रेड यहाँ पे आप सभी लोग छोड़ेंगे नहीं। उसके बाद यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं एक सबमिट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, जिस पे आपसे वो क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओके का बटन देखने को मिलेगा। इस ओके बटन पे क्लिक कर उसके बाद यहाँ पे आप सभी को एक मैसेज अलर्ट आ जाएगा कि आप लोगों ने जो भी यहाँ पे Choice Filling किए हैं वो यहाँ पे तेरह Choice Filling किए हैं और जिसका की डेट है वो यहाँ पे टाइम और डेट देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आके होम पेज पर दोबारा से आप सभी लोग चॉइस को लॉक कर सकते हैं। जो भी आप सभी लोग ने अपना चॉइस किए हैं उसे यदि लॉक करना चाहते हैं तो लॉक भी कर सकते हैं। यदि आप लोग लॉक नहीं करते हैं तो ये ऑटोमेटिक भी आप सभी का Choice Filling है वो लॉक हो जाता है। यदि लॉक करना चाहते हैं तो आप सभी को लॉक चॉइस पे आ जाना है और यहाँ पे देख सकते हैं I agree to lock my choice, इस पे क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी आप सभी का पासवर्ड अभी अभी बनाए होंगे वो आप सभी को यहाँ पे पासवर्ड डालना है और यहाँ पे देख सकते हैं लॉक का ऑप्शन दिया गया ग्रीन में, वो क्लिक कर। उसके बाद आप सभी को ओके बटन पे दोबारा से यहाँ पे क्लिक कर ले। उसके बाद यहाँ पे आप सभी को दो ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप सबको एक ईमेल आईडी का मिलेगा, एक मोबाइल नंबर का मिलेगा। वो मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी डालेंगे। उसके बाद जो भी आप सभी का रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर होगा या ईमेल आईडी, उस पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी डाल करके आप सभी लोग इसे वेरीफाई, जैसे ही अपना ओटीपी डाल लेते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं लॉक चॉइस का ऑप्शन दिया जाएगा, जिस पे आप सभी को क्लिक कर इस पर क्लिक करते ही आप सभी का जो भी चॉइस है वो यहाँ पे लॉक हो जाएगा। जितने भी आप सभी लोगों ने कॉलेजों का ट्रेड का चयन किया है वो यहाँ पे सारे लॉक हो जाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड लॉक्ड चॉइस लेटर, इस पर क्लिक करके आप सभी लोग जो भी अपना चॉइस लेटर है वो डाउनलोड। उसके बाद जैसे ही आप सभी लोग डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आप सभी का जो भी Choice Filling का जो भी यहाँ पे रिसिप्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा। अब आप सभी लोग इसे डाउनलोड करके अपना जो भी वो यहाँ पे रख सकते हैं, जिससे कि आप सभी लोग का जैसे ही अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाता है तो वो लेकर के आप सभी लोग अपने डिस्ट्रिक्ट में जाएंगे और अपना जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के बाद जो भी आप सभी का एडमिशन है वो हो जाएगा। सो इस प्रकार से आप सभी लोग अपना जो भी रजिस्ट्रेशन है वो Choice Filling कर सकते हैं। आशा है कि आप सभी लोग वीडियो को समझ पाए होंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यदि आप लोग का किसी प्रकार का कन्फ्यूजन रह गया है तो नीचे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं।